दोस्तो राउटर के IP चेंज करने के लिए Google Chrome पे जाएंगे वहाँ पे डालेंगे 192.168.1.1 यूजर नेम डालेंगे पासवर्ट डालेंगे लॉग इन कर लेगे उसके बाद क्लिक करेंगे वैप और PC पे और यहाँ पे जाएंगे नेटवर्क पे नेटवर्क पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे लाइन पे और लाइन पे क्लिक करने के बाद हम जिस रेंज के डालना चाहते हैं वहाँ पे डाल देंगे हम 0.1 की रेंज के डालना चाहते हैं 0.1 कर देते हैं फिर स्टार्ट पे जाएंगे वहाँ दोस्तों फिर वेब रोज जाएंगे वहां पर डालेंगे 192.168.0.1 चुकि हमारे राउटर के आई-पी अड्रेस चेंज हो चुकी है अब लॉगिन कर लेते हैं यूजर नेम डालेंगे उसके बाद राउटर का पास्पर्ट डाल के चेक कर लेंगे ठीक है तो दोस्तों हमार राउटर का जो आई-पी अड्रेस है वो लैन आई-पी अड्रेस चेंज हो चुका है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद